और सैफरी में 33 केविये की लाइन खराब हो जाने के बाद करहाल में पूरी तरीके से बिजली ठप रही जिसके चलते बिद्दुत उब्गोगपा को भारी दिक्तों का सामना करना पड़ा कड़कडाहती सर्दी में लोग हीटर का सहारा लेते हैं लेकिन बिजली गुल हो जाने के बाद यहां लोगों को परेशानी और ठानी पड़ी सैफरी बिजली घर में पावार ब्रेकर में आई खरावी के चलते करहल 33 के भी ये लाइन बंध हो गई जिसके चलते पूरे करहल की बिजली गुल हो गई ब्यापारियों मैं आम जन्मानफ में बिजली के गुल होने के बाद हाहा कार मच गया गलन भरी सर्ची से निपटने के लिए लोग रूम हीटर हीटर का सहारा लेते थे ऐसे मैं बिजली ना आने से लोगों को भारी दिकतो का सामना करना पड़ा वहीं एश्टी और रजस्वकला का कहना था कि कमी को दूर करने में टीम लगी होई है जल्दी बिजली सुचारू करती जाएगी अगर आपको जानना है मैं पूरी की छोटी बड़ी खवर का हाल तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और बैल आइकन को दो दो दोद